कोरोना वैक्सिनेशन के तीसरे चरण में आज से देश भर में 18 साल से उपर के सभी लोगों को वैक्सीन लगाने की इजाज़त दी गई है इसके लिए जब पहली बार 28 अप्रिल को रेजिस्ट्रेशन हुआ तो महें चार घंटे में ही करीब 80 लाख लोगों ने अपने नाम टीके के लिए दर्श कराया लेकिन कई राजी सरकारों ने वैक्सीन की कमी का हवाला देकर 18 से पैतालिस साल के लोगों को वैक्सीन लगाने से इनकार कर दिया दिल्ली, महराज्ट, पश्चिम, बंगाल, पंजाब, बिहार, आंधप्रदेश, जम्मू, कश्मीर, करनाट, गोवा, ओडिशा, उत्राखन जैसे राज्जियों में आज से 18 साल से उपर के लोगों को वैक्सीन नहीं लग पाएगी कई राजी सरकारों ने आज से वैक्सीनेशन की तीसरे चरण में 18 साल से उपर को वैक्सीन लगाने में असमर्थता जताई है